चलो वीडियो शुरू करें है। अपना पहला सवाल है, वह तंत्र जो हमारे शरीर को आकार प्रदान करता है, उस तंत्र को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए कपाल तंत्र, बी तंत्रिका तंत्र, सी कंकाल तंत्र, डी शरीर तंत्र। इसका सही जवाब है सी कंकाल तंत्र। अपना दूसरा सवाल है, मानव खोपड़ी में कुल कितनी हड्डियां होती है? ऑप्शन ए 22 हड्डियां, बी 11 हड्डियां, सी 8 हड्डियां, डी 30 हड्डियां। इसका सही जवाब है ए 22 हड्डियां। अपना तीसरा सवाल है, एक वयस्क व्यक्ति के शरीर में कुल कितनी अस्थियां होती हैं? ऑप्शन ए 300, बी 206, सी 270, डी 106। इसका सही जवाब है बी 206। अपना चौथा सवाल है, हमारे दोनों कानों में कुल कितनी अस्थियां पाई जाती हैं? ऑप्शन ए 6, बी 12, सी 3, डी 9। इसका सही जवाब है ए 6 अस्थियां। अपना पांचवां सवाल है, मानव शरीर में कुल कितनी जोड़ी पसलियां पाई जाती है? ऑप्शन ए 12 जोड़ी, बी 6 जोड़ी, सी 22 जोड़ी, डी 30 जोड़ी। इसका सही जवाब है ए 12 जोड़ी। अपना छठा सवाल है, हायोड नामक अस्थि कहाँ पाई जाती है? ऑप्शन ए कान में, बी हाथ में, सी पैर में, डी जीभ के पास। इसका सही जवाब है डी जीभ के पास। अपना सातवां सवाल है, शरीर में गर्दन के ऊपर वाला भाग क्या कहलाता है? ऑप्शन ए कपाल, बी खोपड़ी, सी चेहरा, डी मुंह। इसका सही जवाब है बी खोपड़ी। अपना आठवां सवाल है, कार्पल्स अस्थियां कहाँ पाई जाती हैं? ऑप्शन ए हाथ में, बी पैर में, सी खोपड़ी में, डी रीढ़ में। इसका सही जवाब है ए हाथ में। अपना नौवां सवाल है, हमारे शरीर की सबसे छोटी अस्थि कौन सी है? Option A ulna, B nasal, C stapes, D incus. इसका सही जवाब है सी स्टेपीज। अपना दसवां सवाल है, पटेला नामक अस्थि कहाँ पाई जाती है? ऑप्शन ए हाथ में, बी चेहरे पर, सी पैर में, डी खोपड़ी में। इसका सही जवाब है सी पैर में। अपना ग्यारहवां सवाल है, अस्थियों का अध्ययन करना क्या कहलाता है? Option A dentology, B osteology, C haematology, D neurology.
इसका सही जवाब है बी ऑस्टियोलॉजी। अपना बारहवां सवाल है, अस्थियों के अंदर भरा द्रव्य क्या कहलाता है? ऑप्शन ए ओसिन, बी वसा, सी प्रोटीन, डी मैट्रिक्स। इसका सही जवाब है डी मैट्रिक्स। अपना तेरहवां सवाल है, हमारे शरीर की सबसे मजबूत हड्डी कौन सी है? Option A stapes, B femur, C mandible, D hyoid. इसका सही जवाब है सी मेंडिबल। अपना चौदहवां सवाल है, हमारे शरीर की सबसे लंबी अस्थि कौन सी है? Option A femur, B stapes, C nasal, D hyoid. इसका सही जवाब है ए फीमर। अपना पंद्रहवां सवाल है, टार्सल नामक अस्थि कहाँ पाई जाती है? ऑप्शन ए हाथ में, बी पैर में, सी खोपड़ी में, डी रीढ़ में। इसका सही जवाब है बी पैर में। अपना सोलहवां सवाल है, हमारी अस्थि किसकी बनी होती है? ऑप्शन ए वसा की, बी प्रोटीन की, सी कैल्शियम और फास्फोरस, डी कार्बोहाइड्रेट। इसका सही जवाब है सी कैल्शियम और फास्फोरस। अपना सत्रहवां सवाल है, कौन सा भाग हड्डी को हड्डी से जोड़ता है? ऑप्शन ए स्नायु, बी कंडरा, सी उपास्थि, डी त्वचा। इसका सही जवाब है ए स्नायु। अपना अठारहवां सवाल है, जंतु शरीर के बाहरी कंकाल का भाग नहीं है। ऑप्शन ए नाखून, बी सींग, सी त्वचा, डी हड्डियां। इसका सही जवाब है डी हड्डियां। अपना उन्नीसवां सवाल है, हमारी खोपड़ी में एकमात्र गतिशील हड्डी कौन सी है? Option A mandible, B palatine, C nasal, D patella. इसका सही जवाब है ए मेंडिबल। अपना अंतिम सवाल है, शरीर की लंबी अस्थियों के सिरे किसके द्वारा ढके होते हैं? Option A tendon, B ligaments, C रक्त कोशिकाएं, डी उपास्थि से। इसका सही जवाब है डी उपास्थि से। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।